दोस्तों आज मैच दिल थाम के देखिए, क्योंकि आज केन को इतना गुस्सा आ रहा था कि उसने मुंह में रख के अनार जला डाला। जी हाँ दोस्तों, तो कल मुझसे किसी ने पूछा था हंटर कप कैसे खेले। यहाँ पर स्क्रीन पे शो हो रहा होता है डिफरेंट टाइप के कप्स, तो यहाँ पर आप इस पर क्लिक करके टूर्नामेंट में वन थाउजेंड कॉइन दे के पार्टिसिपेट कर सकते हो, जिससे कि आपको थर्टी क्या कहते हैं यहाँ पर आपको टेन टूर्नामेंट्स मिलते हैं। अगर आप टेन टूर्नामेंट्स में विन होते हो तो वो आप क्वालिफाई कर जाते हो ये जोन, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम पार्टिसिपेट करने वाले हैं और फर्स्ट जिसकी रैंक आती है उसको एडिलाइड वाला एक गोल्डन वाला मिल जाता है, नहीं तो बाकी दूसरा वाला मिलता है। तो यहाँ पे हमारा टूर्नामेंट लग चुका है, देखते हैं आज का टूर्नामेंट कौन जीतेगा। तो दिल थाम लीजिए क्योंकि आज केन को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। केन ने मुंह में रख के अनार जला रहा है। उससे पहले अपने प्यारे हाथों को थोड़ा सा बस चैनल पे लेके आइए और सब्सक्राइब करें, घंटी दबाएं और साथ में एक लाइक बटन प्रेस कर दीजिए। पहली बॉल हमारी यहाँ पर ऑडियंस चिल्ला चिल्ला के कह रही है हमें आज प्रैक्टिस करवाओ केन, हमें कैच करनी है। तो फाइनली केन ने अपना बल्ला घुमाना स्टार्ट कर दिया और सीधा सिक्स लगा दी। पहली बॉल ऑडियंस तक पहुंची। तो यहाँ पे दूसरे फील्डर्स क्या सोच रहे हैं कि हम भी ऑडियंस में जाके बैठ जाते हैं, क्या पता हमारे हाथ में भी कैच आ जाए, क्या दूसरी बॉल भी स्टेडियम के पार जाएगी। तो यहाँ पर आराम से फोर मिलेगा। तो यहाँ पर वन टिप बाउंस होके फोर चला गया। तो दोनों प्लेयर देख रहे हैं कि भाई ये मैग्नेट वाली बॉल है, ये कैसी बॉल है, जैसी बैट पे लग रही है सीधा स्टेडियम के बाहर जा रही है बॉल। तो तीसरी बॉल, क्या ये सुपर ओवर जीत पाएगी केन की टीम? इंडिया वर्सेस इंडिया में ये मैच हो रहा है, तो देखते हैं आपस में कौन जीतता है मैच। तीसरा बॉल सीधा स्टेडियम के बाहर पहुंचता हुआ, और क्या मैं क्या देख रहा हूँ यहाँ पे बाहर गाड़ी खड़ी थी उसका शीशा टूट गया। तो यहाँ पर केन को थोड़ा आराम से खेलना होगा यहाँ पे। तो तीन बॉलों में सोलह रन आ चुके। क्या चौथी बॉल पे एक और सीधा बाउंड्री, वो भी स्टेडियम के ऑडियंस दर्शक ये कैच पकड़ते हुए। तो यहाँ पर इसी के लिए एक ऑडियंस के लिए लाइक ठोक दो। अब यहाँ पे ऑडियंस कह रही है अब हमें ज़्यादा कैच मत दो, हमारे हाथों में दर्द हो गया। क्या वो ऑडियंस का कहना मान पाएगी केन? केन यहाँ पे रिस्पेक्ट रखते हुए क्या नॉर्मल डिफेंस शॉट लगाई, तो यहाँ पे केन ने रिस्पेक्ट किया। तो यहाँ पे ऑडियंस चिल्ला चिल्ला के कह रही है थैंक यू सो मच. तो यहाँ पे तीन रन मिलते हुए पाँच बॉल ट्वेंटी फाइव रन, क्या ये थर्टी रन के पार हो जाए हो जाएगा स्कोर? क्या केन दोबारा ऑडियंस तक कैच पहुँचेंगे या रिस्पेक्ट रखते हुए आराम से डिफेंस लेंगे? तो यहाँ पर बड़ी आसानी से शॉट ली और ये बड़ी आसानी से इनको दो रन मिलेंगे। तो यहाँ पे सत्ताईस रन हो चुके हैं हमारे। तो अब इनको ट्वेंटी एट रन्स का टारगेट मिला है, तो क्या ये क्रॉस कर पाएंगे? इसी के साथ दोस्तों अपने भाई के लिए एक लाइक ठोक दो, कम से कम लाइक तो होना ही चाहिए। आपका भाई आपकी आपका ही सपोर्ट चाहिए, तो प्लीज़ एक लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, घंटी दबा दो। अभी तो इनका शून्य है, क्या ये अपना खाता खोल पाएगी या विकेट आउट हो जाएगी? पहली बॉल राजेश के साथ, राजेश शुरुआत करेंगे यहाँ पे।
तो राजेश की क्या इतनी अच्छी गुगली परफेक्ट हो पाएगी आज? तो यहाँ पर क्या देख रहा हूँ, अब ऑडियंस थक चुकी है, ऑडियंस कह रही है भाई हम आपकी बॉल नहीं लेंगे, आप सीधा या तो हमें कैच मत दो नहीं तो स्टेडियम तक बॉल रखो। तो इन्होंने भी थोड़ा रिस्पेक्ट रखते हुए ऑडियंस की आराम से डिफेंस शॉट ले रहे हैं। तो यहाँ पे फोर मिलता हुआ, पहली बॉल फोर, अभी पाँच गेंदें शेष बची हुई है, फाइव रिमेनिंग बॉल्स। तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री रन इनको चाहिए, फाइव बॉल्स ट्वेंटी थ्री रन्स। तो यहाँ पे जीत पाएगी। तो यहाँ पे आराम से चौका मिलता हुआ, तो दो बॉलों में आठ रन आ चुके हैं। अब यहाँ पे कम से कम चार बॉलें बची है, क्या ये स्कोर क्रॉस कर पाएंगे? अगर ये मैच जीतना है तो उसमें कम से कम सिक्स तो लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे सिक्स फोर से कोई काम नहीं चलेगा, चाहे ऑडियंस कैच पकड़े या ना पकड़े। अब आपको थोड़ा कुछ काम करना पड़ेगा। तो तीसरी बॉल क्या सिक्स आ पाएगा? तो फाइनली यहाँ पे बॉल घूम गई और बहुत अच्छी बॉल भास्कर की तरफ से सीधा मिस होते हुए। तो यहाँ पे अब जीतने के चांसेस बिल्कुल नहीं है। अगर ये बनाएंगे तो छब्बीस पे अटक जाएंगे, अगर तीन छक्के मारते भी है लगातार, क्योंकि आठ छः चौदह चौदह छः बीस बीस छः छब्बीस, तो आराम से कुछ नहीं हो पाएगा। तीन छक्के भी मारते तो एक रन से हार जाएंगे। यहाँ पे स्लो बॉल, क्या स्लो बॉल पे शॉट लगा पाएंगे? तो काफ़ी अच्छे तरीके से शॉट लगाई थी, बट आसानी से फील्डर ने पकड़ लिए बॉल। तो अब ये पूरा मैच हाथ से फिसलता हुआ इनकी टीम के लिए। कोई बात नहीं ब्रो, नेक्स्ट टाइम ट्राई करना, कोई बात नहीं, हार जीत चलती रहती है। तो यहाँ पे चार बॉलों में दस रन हो चुके हैं, तो आखिरी की दो बॉल है, मैं भी चाहूँगा कोई सिक्स लगा दे भाई। तो यहाँ पे फाइनली चलो एक सिक्स आ गया इसकी तरफ से, बढ़िया है। जो हम बात कर रहे हैं तो कोशिश है इस बंदे ने सिक्स लगाया, चलो बहुत बढ़िया बात है। तो भास्कर यहाँ पे आखिरी की गेंद क्या सिक्स लगाएंगे या वैसे ही डिफेंस होगा? तो यहाँ पे सिक्स नहीं तो बड़े आसानी से तीन रन तो मिलेंगे मिलेंगे। तो यहाँ पे हम बड़ी आसानी से मुकाबला जीत गए। और देखते हैं यहाँ पर, चलो इसको बेस्ट ऑफ लक कहते हैं नेक्स्ट मैच के लिए ब्रो। तो यहाँ पे पहला मैच मैं जीत गया हंटर कप को। और फाइनली देखो दोस्तों डिलक्स पैक भी मिल गया। अगर आपके पास भी शो हो रहा है तो आप भी ये खेलो। अब हम इसका ओपन करते देखते हैं कब तक ये ओपन होगा, अनलॉक करेंगे। तो इसमें टेन तो कार्ड मिलेंगे और एक गारंटीड रेयर कार्ड रहने वाला है और बोनस में एक बॉल मिलेगी। तो अब यहाँ पे टाइम ओवर हो चुका है। अब हम इसका यहाँ पे करते हैं कि अनलॉक करते हैं, देखते हैं क्या क्या चीज़ें मिलेगी। अब तो यहाँ पे ओपनिंग हो रही है, तो डिलक्स पैक की ओपनिंग देखते हैं यहाँ पे क्या क्या होगा। इसमें बहुत कुछ लिखा होता है। तो पहली बात पाँच सौ कॉइन तो मिल गए डबल में, तो बहुत अच्छी बात है यहाँ पे। तो एक आदित्य को भी इन्होंने कर दिया, तो यहाँ पे एक आबिली को भी कर दिया इन्होंने अपग्रेडेड। तीसरी देखते हैं भास्कर को भी अपग्रेड मार दिया, चलो भाई लेवल सिक्स के अंदर तैयार कर दिया यहाँ पे अपग्रेड अवेलेबल। और फाइनली एक जो इन्होंने गैरेथ का था, जो रेयर बोला था वो तो गैरेथ मिल ही गया, तो हाइनेस भी एक मुझे मिल गई। तो इसमें काफ़ी अच्छे कार्ड मिले, कॉइन भी काफ़ी अच्छे मिल गए और एक बॉल दे दी।